में फ्रेंड्स आज आपको बहुत ही आसान से ब्लाउज डिज़ाइन बनाना बताने वाली हूँ। पहले हम ब्लाउज़ की नाप कर लेते हैं। लंबाई चौदह इंच है, गले और कंधे की चौड़ाई सात इंच है, कंधा कट मैंने छः इंच पर किया हुआ है और ब्लाउज़ की चौड़ाई साढ़े दस इंच है। आप अपने अकॉर्डिंग भी ले सकती हैं। अब हम गले की डिज़ाइन के लिए नाप करेंगे। तीन इंच पे चौड़ाई पे निशान लगा लिया है और चार इंच लंबाई पे निशान लगा लिया है। अब डिब्बे आकार में बना लेंगे। तो ये हो गया है। अब नीचे की साइड हम सात इंच पर निशान लगाएंगे। ये सात इंच का निशान है लंबाई पे और हम गोलाकार बना लेंगे डिज़ाइन को। तो ये मैंने गोल शेप में डिज़ाइन बना ली है और ऊपर भी गोलाई दे देंगे। अब निशान लगे हिस्से को कट कर लेंगे। तो इसमें मैंने कपड़ा अस्तर दोनों रखा हुआ है। नीचे साइड से ऐसे कट करते हुए गोल शेप में कट कर लेंगे इसको। तो ये हमारे दोनों पार्ट अलग अलग हो गए हैं। ये अस्तर वाला पार्ट है और ये कपड़े वाला दोनों पार्ट है। तो मैंने दोनों को ही ऐसे कट कर लिया हुआ है। अब हमें इसकी स्टिचिंग करनी है। हमें कपड़े और अस्तर को लेना है और बराबर से स्टिच करते हुए चले जाना है। हमें स्टिच हाफ हाफ इंच लेके ही करना है। तो हम इसको स्टिच कर लेते हैं। तो नीचे तक हमने इसको स्टिच कर लिया है। ऐसे ही हम दूसरा वाला पार्ट लेंगे और इसको भी स्टिच कर लेंगे। तो हम जल्दी से इसको भी स्टिच कर लेते हैं। तो ये हमने दोनों पार्ट को स्टिच कर लिया हुआ है। अब हमें पलट देना है पार्ट को। सिलाई वाला भाग अंदर कर लेना है, फिनिशिंग वाला भाग बाहर कर लेना है। तो हम डिज़ाइन को अच्छे से पलट लेते हैं। तो ये वाला भाग पलट गया है। अभी हमें दूसरे भाग को भी पलट लेना है। तो ये दोनों पार्ट को मैंने पलट लिया और सिलाई वाला भाग अंदर कर लिया है। अब हमें इस पर स्टिचिंग कर लेनी है। तो हम स्टिचिंग करके फिनिशिंग दे देते हैं डिज़ाइन पे। तो ऐसे ही हमें दोनों पे पार्ट पे सिलाई कर लेनी है।
तो ये मैंने दोनों पार्ट को सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया हुआ है। तो ये दोनों पार्ट अब कंप्लीट है, इनमें डिज़ाइन लगानी है। तो अब हम डिज़ाइन के लिए नाप कर लेते हैं। ये मैंने कपड़ा लिया हुआ है, लंबाई चौड़ाई तीन इंच एंड ढाई इंच है। अभी इसको ऐसे फोल्ड करेंगे दो बारी और इसको इस तरह से फोल्ड करके डिज़ाइन बना लेंगे। तो ऐसे हम ढेर सारी डिज़ाइन कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये काफ़ी सारे डिज़ाइन हम तैयार कर लेंगे ऐसे ही करके। तो ये ढेर सारी डिज़ाइन मैंने पहले से कंप्लीट कर रखी है। अब हमें इन्हें ब्लाउज़ पे सेट करनी है। तो हम गोलाई से जैसे कट किया है वैसे ही हम इसको सेट करते चले जाएंगे। तो गोलाई के आकार से मैंने डिज़ाइन पे रख दिया हुआ है सारी डिज़ाइनों को। तो ऐसे ही हमें स्टिचिंग भी कर लेनी है डिज़ाइन को जैसे रखा हुआ है। तो ये हमने दोनों पार्ट पर डिज़ाइन लगा के इसको कंप्लीट कर लिया है। एक्स्ट्रा धागे को कट कर देंगे। तो ये दो पार्ट हमारे रेडी हैं। अब हमें डिज़ाइन के लिए पार्ट तैयार करना है बीच के लिए। तो ये मैंने ब्लू कप, कपड़ा लिया हुआ है, इसको चौकोर कट में काट लेंगे और इसको बीच से काट देंगे। ये दो ब्लू कपड़े लिए हुए हैं और दो गुलाबी कपड़े लिए हुए हैं, पिंक। तो ऐसे ही हमें एक डिज़ाइन तैयार कर लेनी है। जैसे जैसे मैंने डिज़ाइन बना के रखा हुआ है वैसे ही हमें